नमस्कार दोसों आपशभी का बहुत बहुतं स्वानव करने चाहता है इस नाम का इंशान अप व्यक्ति निए दोसे नोसे हम आरे इस बात को ब्लूब भी बुरा मत मानिएगा बिल्कुल भी तकलिक हर अपमानिएगा धियां कि दोस्तों हम आपके दिल को ठेश नहीं पहुंचा रहे हैं दोस्तों हम आपके जिवनकाल के आपको शचाई बता रहे हैं ताकि दोस्तों आप भश में वेक्टियों से समल सके अपने जिवनकाल में आप तरक्की कर सके जिवनकाल में पिछले कई शारे वीडियो में आपको बहुत शारी इनके बारें बात किये हैं कि दोस्वों फिर भी बहुत जादों के इसे कमेंट आते हैं कि हम बहुत ज़्यादा परिशान हैं हमारी जूनकाल की परिश्यानियां खत्म नहीं हो रही हैं और कौन सा व्यक्ति है जो हमारे पीछे पड़ा है जिनके वज़ये हमें इतना दुख जिलना पड़ा है जिनकी करण हमें पर जिनकाल में कभी शपलता हैं नहीं मिल पा रहे हैं लगतार परिश्यान ही हमारे जिनकाल में चल रही है तो दोस्तों हम आप शुबिक के शारिष वालों का जवाब आज की वीडियो में देने वाले हैं कि आखिर हुआ कौ आफ शुख सेंसे दिए दोसों आप शुबीक को बता दें कि जब भी आप अपने यूचाल में आगे बढ़ते हैं जब कर दोस्तों इस वैक्ति को आपकी खुशी देखी नहीं चाहती इसकारन दोसों यह आपको जान से मर देना चाहता है जै दोसों हम आप शुभी को पिता दें कि एशे व्यक्ति शे आप हो जाएं शावधान, जी दोसों आने वाली शमे में यह आपके लिए बहुत यह खत्रनाक शावित हो शकता है, और डोसों शबसे जानने वाली बात यह है, कि दोसों यह कोई गैर व्यक्ति नहीं है, जो कि आपको नहीं जानता है दोस्तों यह आपके सब्सिए अपने करीबी लोग हैं जैंक्स आप वीच्रेश को करना चाहते थे दोस्तों जुनकाल में आप बहुत ही जादा आगे तक जाना चाहते हैं लेकिन दोस्तों श्वेक्ति की वज़ेशे कोई ने कोई शंकट आप श्वेकी जुनकाल में आही जाता है जिनके वज़ेशे दोस्तों आपकी खुशकबरी दुखों में तबदिल हो जाती है दुखों ही नहीं दोस्वाप शिभु को बताती कि आपकी किशमत खराब नहीं है आप जितने अच्छे करम रखते हैं, दोस्वाप का शारिक्षा खरम करना होगा तब दोस्वाप शीप को बताती कि आज की वीडियो में हम आपको इस व्यक्ति के नाम के बारे में बताएंगे शाति के आप इस व्यक्ति को अपने जुनकाल से निकाल सकते हैं इसके बारे में बताएंगे शाति दोस्तों कौन सी उपाय को आपको करना है ताकि दोस्तों दोबारा यह है व्यक्ति आप शिवे की जुनकाल में दस तक देखी ना सोखे दोस्तों आपकी जवन की शारी शामश्याओं का शारी अतलों का यello में उत्तर मिलने वाले हैं जीवन के महत्तन शमई निकाल कर गयर अज के वीडियो को दोस्तों उंत्र दिखिजिए गा माप शबी को दावे के शाथ बता शकते हैं कि जो इस वीडियो में हम बातें बताने वाले हैं वह 100% शटी होंगी और दोस्तों इस व्यक्ति का नाम शुनकर आपके भी होश उट जाएंगे शब्से फ़ेले दोस्तों आपका आश्णा और विश्वास इंके उपर आपने रखे हैं दोस्तों वो टूट जाएंगे कि दोस्तों विश्वास एक बहुत दीप नाजुक से चीज़ है जिसके उपर दोस्तों एक बार आजाता है दोस्तों उड़ता नहीं अगर उड़ जाए तो दोस्तों वहाद विश्वास दोबारा जूड़ता नहीं है जो दोस्तों और यहाबार शत्ति भी है कि दोस्तों भगवान श्री किष्ण ने यहाबात कई है कि जो भी हमारे जुनकाल में दुश्मन होते हैं जो भी हमारी जुनकाल में शत्रू होते हैं, जो भी हमें नुक्षान करने की चाहत रखते हैं, जो भी हमारी जुनकाल में हमें खुशने देखना चाहते हैं, दोसों एशे व्यक्तियों से पीछा छुड़ा ही लेना अच्छा होता है, या व्यक्ति अगर आपको जुनकाल में एक बार धोका दे दे तो उन्हें माप कर दीजी और अच्छा बन जाए लोगों की नजरों में लेकिन दोबारा उन पर विश्वास्ट करना बहुत ही बड़ा बेवकूपी हो जाए की जिया दोस्तों तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा उश्य पहले दोस्तों ज जय श्री राम जरूर लिखेगा दोस्तों आप शिविक के दुखों कांत कर देंगे जो उनकाल में प्रेश्यानिया कभी आएंगे ही नहीं और श्री राम और महावली हनुमान जी का अश्री मश्रुवात आप शभी को प्राप्त होगा जया दोस्तों तो ऐदोस्तों से के बात करते ही हम आप शभी को बता दें कि पिछले कई शमयों से पिछले कई शालों से आपके शाथ इसा देखा जा रहा है कि आप जिनके कभी बहुत यदा अपने थे यानि कि दोस्तों आप जिनके बहुत यदा करीब थे जो आपके करीब लोग थे वही आज के जवाने में आपके जान के दुश्वन बन चुके हैं अजियां दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि यह वही लोग है जिन के लिए आपने अपने जिवन की शारी खुशियां उनके उपर निशावर कर दिया था और दोस्तों यही लोग आज आपकी कुशी देखना नहीं शाते जब आप कुश होते हैं तो दोस्तों इनके अंदर जलन महशूज होने लगती है दोस्तों किशी ने बहुत खुब कहा है कि जूट कहते हैं लोग कि हम शब मिट्टी के बने होते हैं मैं शेक कई अपनों शिवाकिप हूँ जो पत्थर के बने हैं जया दोस्तों और आपके वी जुनकाल में इस दोरान कुछ ऐसा ही देखनों को मिल रहा है जया दोस्तों और यहां आपको एक चीज का ध्यान देना है कि दोस्तों अब आप अपने जुनकाल में जो भी करेंगे समल कर करें कि दोस्तों अब आपको अपने जुनकाल में शमलना बहुत ज़रूरी हो गया है जिया दोस्तों और दोस्तों जो आप पहले गलतियां करते थे उन्हें अब आपको नहीं दोराने है यानि कि दोस्तों किस करते हैं और अच्छाई करना का पहन कर आप यह मीठी मीठी दो-चार बातें कर लेते हैं और जब आप शी काम निकल जाता है तो दोस्onomy आपको लाद मार देते हैं दोस्तों कमेंट करके आप मैं ज़रु बताए कि जो भी मैं बातें बोल रहा हूँ, क्या दोस्तों ये आपकी जूनकाल में पिलाल नहीं हो रहा है। इसलिए दोस्तों हम आप शिपी को एक बात बदाना चाहेंगी कि लोग आपके शाथ तरह तरह की बातें करेंगी लोग आपको तरह तरह की शलाही भी देंगी लेकिन दोस्तों आप करें वही जिन में आपका हिर्दय जिन में आपका दिल और दिमाग शपोट कर रहा हूं या लेकिन दोस्तों हम आप शबी को बताना चाहेंगे कि अब आप उन्हें जुनकाल में या गलतियों को बिल्कुल भी ना दो रहें। जियां दोस्तों यानि कि दोस्तों आप शबी जोवी भी भीशन लेंगे, खुद से ही लेंगे। आप किशी लोगों पर विश्वास करना अब शोड़ दें कि दोस्तों ईशाक करके आपने पहले भी धुखा काया है। और आपको विश्वास करना ही है तो दोस्तों अपने मेहनत पर करें अपने परिश्रम पर भरोशा रखें और दोस्तों अपने इश्वर पर अपने भगवान पर भगवान शुंदेव पर यकीन करें दोस्तों आपकी कर्मों का अफ़ल भगवान शुंदेव अवशी देंगे दोस्तों किसी ने शही कहा है कि जिसकी फित्रत हमेशा बदलने की हो वह कभी कीशी का नहीं हो शकता चाहिए वह शमय हो या फिर इंसान हो अकेले बेटकर रोना भी मौत से कम नहीं जहां पर शवाल भी आपका होगा और जबाब भी आपकी होगे इशके शादी दोस्तों खुद पर थोड़ी वफा कीजिए और जो आपको दर्द दे उशे दफा कीजिए आप अपने उपर जितना होश के फोकस रखें ध्यान रखें कि दोस्तों कई बार आप लोग दूसरों को खुश करने के चकर में अपने आपको भूल जाते हैं और अं बिसले दोस्तों में आप शुबी से बस यही कहींगी कि कभी भी दोस्तों से आप एकचा ना रखें दोस्तों अपने आपको आगे बढ़ाएं मैंनत करें सच्चे दिल से प्रिश्रम करें दोस्तों और इशवर पर जीससे आप यकिन stick的话 येशी परकार दोस्तों यकिन रखे आपको शुबलता जरूर ही मिलेगी जी अगोसों दोसों आपको बता दें कि पिछले कुशालों से इस राशी के जो लोग है जो आपके जोन में शबसे ज़्यादा पहिशान है जी दोसों बर्मांड में विश्व में कुल जितनी वी राश्या है समस्त राश्यों में से आपकी ही एक राश्य एक लोता एश्या है जिनके पिछले कुश वर्स बहुती ज़्यादा दुखत बीते हैं और शाय दोसों बहुती मुश्यवितों का शामना भी आपने किये हैं एश्या में दोसों आप लोग को बताना चाहेंगी दोसों यश में जो आपकी गरहों की पस्तिती है वह दर्शा रही है कि आज रात बारा बजे से आपके उपर तांतरिक किरियाएं कुछ लोग करने वाले हैं यो के हैं तो दोसों आपकी जुनकाल में शंकट आने वाली है जिया दोसों परंदो दोसों इस बार जो आपके उपर शंकट आने वाले हैं जो मुश्यूपिते आने वाली है इनमें आपके ही गलतियां छूपी हुई दिख रही है जिया दोसों आपको बताना चाहेंगे कि दोसों आपका नेचर बहुती शिधा होता है बहुती श्रल्शो गिराने के बारे में सोचते हैं और दोस्तों ना ही किसी को पीज़े ढखलने के बारे में भी सोचते हैं प्रदू दोस्तों इतने शीधे इतने अच्छी होने की बावज़ुद भी इस राशी के जातकों का लाब पूरा दुनिया उठा रही है और दोस्तों लोग आपके भोल उनके जाल में फंसते जाते हैं जिया दोस्तों और शी के चलते आपके जुन काल में शंकुटनों का आपको श्मना करना पड़ता है तो दोस्तों आपके जुर्म में छुपे कोई तीन एशे लोग हैं जो आज रात बारा बज़े शे जिया दोस्तों पुना शुन लिजिए आपके ही जीवन काल में रहने वाले तीन लोग जो की आज रात बारा बज़े शे आपको अपने बातों के जादू में फंशाने वाले यो कहें बातों के शित आंत्रिक किलिया होगी जैसे आप उनके जाल में भषशने वाले हैं। और दोस्तों इस बार कोई बड़ी मुश्रमत आपकी शराख सकती है। तो दोस्टों इसमें आपको इतना ही कहना चाहेंगे कि दोस्टों आपके राशी के जो भी जात तक हैं आपको तीन गलतियां बताने वाले हैं जिस दिन जिस तीन गलतियों को दोस्टों आप अपने आने वाले आगे जिवन में बिल्कुल ही ना करें बिल्कुल ही ना दोराए जैने दोस्टों अभी भी आप इन गलतियों को गांट बांध लें जिया दोसों, चाहे आप कुछ भी कर लेंगे, प्रन्तु आपने जीवन में तीन गलतियों को कभी भी भूल कर नहीं करेंगे जिया दोसों जब आप इनके बारे में जानेंगे, तो दोसों, शरुपर्थम आपकी गलती आती है, सबी को अपना शमजने की भूल जिया दोसों इस राशी के जातक शवी को अपना मानते हैं या लोग दोस्तों एकता में विश्वास रखती हैं आप लोग सोचते हैं कि शवी का विकाश एक शाथ होना चाहिए दोसों अगर हमारे जिन्दगी में मुशिवत आए तो शवी को एक शाथ रह कर जहनने चाहिए ज्या दोसों और वहीं दूसरे लोगों की शोच आपके विप्रित होती है ज्या दोसों आपको बिता दें प्रतु दोसों वह लोग केवल केवल आपके भोलेपन का फायदा उठाते हैं ज्या दोसों आपको बता दें कि जब भी आपके उपर मुशिवत आती है तो दोसों आप देखते हैं कि आपके शाथ कोई भी खड़ा रहने वाला नहीं है दोसों शब दुम दबा कर आपके पास ये भाग जाते हैं ज्या दोसों गर आपको हमारा यह बात सचा लग रहा हो तो दोसों हमें कमेंड करके जरूर बताईएगा ज्या दोसों कि आप कभी अपने जुनकाल में एशे हुए हैं जब आप अपने की गलती को अपने शर ले लिए हैं उनके मुशिवतों को आपने बांटा है प्रहेंदु दोस्तों जब आपकर शंकाट आया तब दोस्तों शभ भाग गए दोसों आपको अपने मुशिवतों का शामना अकेले ही करना पड़ा इसलिए दोसों आप इन शबी बातों को गांट बांद कर लग लिजिए कि दोसों बिना किसी को सोचे बिना किसी को समझे उनकी उपर भरोशा और उनकी मदद बिलकुल ही ना करें आज यही आप इनको करना बंद कर दें जिया दोसों आप अपने लक्ष तक पहुँच पाएं किसी और को बिल्कूल भी फर्क नहीं फड़ने वाला तो दोस्तों आज श्रे आप अपने की सोचें और दोस्तों आपके दूसरी गलतियां होती है कि दोस्तों जिस भी वेक्ति से मुलकात करते हैं आप जिवन से जुड़े सबसे बड़े महत्मुन बातों को शेयर कर देते हैं तो दोस्तों यह बात को आपको ध्यान वे रखना चाहिए कि जिस भी इनसान से मिले चाहे आपसे बार-बार मिले हो या फिर बहुत सालों के बात एक बार मिले हो लेकिन दोस्तों आप उनकी नजरों में अच्छा बनने के लिए आप अपने जिवन से जुड़े कुछ भी महत्मुन बातों को बिलकुल भी शेयर ना करें कि दोस्तों ऐसे ही लोग होते हैं जो एक दिन ही बले आपसे मिलते हैं लेकिन दोस्तों आपके शबी बातों को जान लेते हैं और फिर आपके उपर में शंकुटों का वह इशात जाल बिछाते हैं कि दोस्तों आप उनमें फंसते चले जाते हैं ज्येंदोसों और तिष्री गलती आपके जीन में यहाँ है कि धन के मामले में किसी परहत से ज्यादा भरुशाद ना करें क्यों वर्तमार शुम्हें में पैशा ही सब कुछ है ज्जेंदोसों बात कड़ी है लेकिन दोस्टों इस बात पर सचाई ही है जी हैं दोसों आपको बता दें कि आज की दौर में पेसव को ले कर किसी का भी नियत बिगड सकता है दोसों वही दोसों घरों की आज की जो इस्तिती है वो आप बता रहे हैं दोसों आज रात 12 बजेशी आपके उपर कुछ लोग तांत्रिक किरियाई करने माले हैं यह कहें तो दोस्तों अपने बातों के जाल में आपको फशाने वाले हैं तो दोस्तों इसे लोगों से आपको बचना है जो लोग आपके जूनकाल में आपके पहचान में हैं दोस्तों उनसे आप दूर रहें जो भी लोग आपको इसे बातों में फशाना चाहते हैं तो दोस् दोस्तों अगर आप अपने जूनकाल मीने रहने देंगे तो दोस्तों दिन पर दिन आपकी जो मुश्यूपत है उन्हें बिर्दी होती जाएंगी और दोस्तों आप इन्हें सचे मित्र मानते हैं आप एश्य दुस्मनों से पीछा चुटा लेजिए वाएश्य के इसाद बात बताने वाले हैं। दोस्वनवाप्स नाम के पहले एक्शर आपके गाओं में आपके आज परोश में यह पिर पीर रिश्तीदारों में शाद नाम होगा दूस्वनलें आंस और नामों पर यकीन किजिएगा जिन पर दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा शक रहता हो जो आपको पहले कई बार दोखा दे चुके होंगे या पिर कभी दोखा देने का प्रयाश कियोंगे दोस्तों वही आपका सबसे बड़ा शत्रू है तो दोस्तों नाम को बहुत ही गौर् और यहीं आर एल डी दोस्तों का व्यक्ति आपको उनकाल में आपके शिंप में हैं और अगर शक हो रहा है तो यहीं इन्शान आपके उनकाल में श्बसे बड़ा शत्रु हो सकता है बस दोस्तों आपको करना क्या है यह वेक्तियों के लिए आपको कुछ महत्पन उपायों को भी करना चाहिए जह दोस्तों आप शुभी को बता दें कि आप अपनी जुनकाल में हनुमान जी के मंद्री में शनी वार्या फिर मंगलवार की दिन एक पान का बीड़ा लेकर जाए और दोस्तों महावली हनुमान जी को अर्पित कर दें और वायश में हनुमान जी से प्रातना करें कि शंकट मोचन जैश्री हनुमान जी हमारी जुनकाल की शारी बधाएं अब खत्म कर दीजिए हमारी जुनकाल में जो भी हम श्री भूल हो गई हमें शमा किर दीजिए हमें अपने शर्ण में लिजिए हे शंकट मोचन किरपानी धान दोस्मों आप शबी की जुनकाल में यह उपाई बहुत ही कारगर्शित होंगी शबी शत्रूश आपको महामली हनुमान जिर रक्चा करेंगे और जुनकाल में कुश्कियां परकार रहेंगी तो दोस्मों उमीद करत